नमस्कार, मैं खुर्शीद खान राजू और आप देख रहे हैं News Time Nation. अब वक्त हो चला अपराध जगत की कुछ बड़ी खबरों का। नोएडा पुलिस ने कैब के इंतजार में खड़ी महिला पत्रकार से रेट पूछने वाले बदमाश अश्वत्थ पाल और विपिन सिंह को गिरफ्तार करते हुए जेल भेज दिया। लखनऊ में यू पी एस टी एफ team ने ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन की अवैध सप्लाई करने वाले अभियुक्त अनमोल और दिनेश कुमार को गिरफ्तार करते हुए जेल रवाना किया। आरोपियों के पास से छत्तीस पेटी ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन, एक स्कॉर्पियो कार बरामद की गई। बरामद इंजेक्शन की कीमत दो लाख अस्सी हजार रुपये बताई गई। सुल्तानपुर में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना में हुए घोटाले में ए डी ओ समाज कल्याण अभिषेक गिरी, लिपिक संदीप मिश्रा और दलाल महिला कंचन के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। सुल्तानपुर में कुड़वार थाना के उस्मानपुर गांव में पूर्व ब्लॉक प्रमुख श्याम सुंदर सिंह उर्फ लहूरी सिंह पर हुए हमले में लापरवाही बरतने पर एक दारोगा और दो सिपाही को लाइन हाजिर कर दिया गया है। सुल्तानपुर की पूर्व जिला पंचायत सदस्य कमला यादव की अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश अयोध्या की कोर्ट ने अंतरिम जमानत खारिज करते हुए जेल भेज दिया है। अमेठी में मोहनगंज थाना पुलिस ने छिनैती करने वाले आरोपी आलोक, मनोज उर्फ रामदत्त और अनीश को बिना नंबर मोटरसाइकिल और दो मोबाइल फोन के साथ गिरफ्तार करते हुए जेल भेज दिया। जालौन में उप जिलाधिकारी कोच ज्योति सिंह ने डुग्गी पिटवाते हुए जनता को बारिश के समय में कच्चे मकान में न रहने की हिदायत करते हुए कहा कि आप लोग बारिश के मौसम में पक्के और सुरक्षित स्थान पर रहें। जालौन में एस ओ जी और सर्विलांस टीम ने कोतवाली उरई थाना आटा की संयुक्त पुलिस टीम के साथ मिलकर पच्चीस पच्चीस हजार के इनामिया दो गौ तस्करों को मुठभेड़ के दौरान जख्मी कर गिरफ्तार कर लिया है। जालौन में एट कोतवाली के चमारी गांव में पुरानी रंजिश में कुल्हाड़ी से किसान की काटकर हत्या कर दी गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने आरोपी को हिरासत में लेकर ग्रामीणों को शांत कराया। रामपुर में थाना स्वार पुलिस ने आपराधिक षड्यंत्र रचकर वादी को अपहरण और मारपीट करने वाले अभियुक्तों को गिरफ्तार करते हुए जेल रवाना किया। बलरामपुर में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सादुल्ला नगर में जानवरों का इंजेक्शन लगवाने के लिए अस्पताल के कर्मचारियों द्वारा मरीज और तीमारदारों से अवैध वसूली की जा रही है। बहराइच पुलिस कार्यालय में मौजूद परिवार परामर्श केंद्र पर तीन परिवारों के आपसी विवाद को सुलझाते हुए उनके एक साथ रहने के लिए राजी खुशी तैयार कर परिवारों को टूटने से बचाया गया। बहराइच में थाना पयागपुर पुलिस ने चोरी की योजना बना रहे अभियुक्त अंकुल चौहान, राम शरण और रहमत को गिरफ्तार करते हुए न्यायालय रवाना किया। लखीमपुर खीरी में पुराने जिला अस्पताल घंटाघर के पास पश्चिम बंगाल में ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुए दुष्कर्म के बाद हत्या के विरोध में मेडिकल कॉलेज के डॉक्टरों ने कैंडल मार्च निकाला।
मेरठ के सरदना थाना क्षेत्र में भाई ने भाई पर ही कुल्हाड़ी से जानलेवा हमला कर घायल कर दिया। आपको हमारी खबरें कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इन खबरों को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक के जरिए हमसे जुड़ें तो पेज को लाइक करके फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल News Time Nation और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। और हाँ, खबरें पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।